दोस्तों, आप सभी का Only Topstudy में स्वागत है। आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं गवर्नर जनरल से संबंधित टॉप 35 क्वेश्चन दोस्तों, जो कि अलग-अलग परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते हैं। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी, पूरी वीडियो को देखिएगा और 35 में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाते हैं अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देखिए, मैं आपको Topic Wise पूरा GK, science, current affair cover करा रहा हूँ। अगर आप लोग हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन लेना चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन कर लेना ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप एक भी दिन की वीडियो को मिस ना करें। वीडियो पसंद आए लाइक करिए, अपने दोस्तों को ग्रुप में जरूर शेयर करिएगा। आप हमारी दो PDF Download करके GK साइंस का पूरा कोर्स कवर कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर, किस भारत के गवर्नर जनरल ने प्रेस को स्वतंत्रता दिलाई थी? देखिए, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा ना, कमेंट बॉक्स में बताना। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल मेटकॉफ, यानी कि ऑप्शन दोस्तों डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर वन का। आप इनको फोटो में भी देख सकते हैं। हर एक क्वेश्चन में दोस्तों गवर्नर जनरल की फोटो भी आपको देखने को मिल जाएगी। दूसरा क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान चौथे एंग्लो मैसूर युद्ध में मारा गया। यह युद्ध दोस्तों किस बंगाल के गवर्नर जनरल के समय काल में हुआ था? यह क्वेश्चन कई बार अलग-अलग एग्जाम में आ चुका है। तो दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर क्या होगा? Right answer is Lord Wellesley, यानी कि ऑप्शन दोस्तों डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर टू का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्न में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल के रूप में कार्यरत थे? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर क्या रहेगा? तो right answer is Lord Canning, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। आप इनकी फोटो भी देख सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, वीडियो का कॉन्सेप्ट अच्छा लगता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करें। काफ़ी दिल से वीडियो बनाते हैं हम, मेहनत करके वीडियो बनाते हैं, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है। और अपने दोस्तों के साथ में ग्रुप में भी जरूर शेयर कर दिया करें। और रेगुलर रहिए दोस्तों, हर एक वीडियो को देखिए, तभी जाके कोर्स कंप्लीट होगा। अगर मैं आपको Topic Wise वीडियो प्रोवाइड कराता रहा और आप लोगों ने नहीं देखी तो कोर्स कंप्लीट नहीं हो पाएगा। फिर आप बाद में बोलेंगे कि सर आपने कोर्स नहीं कराया था। मैं हर एक चीज़ को कवर कराऊंगा अगर आप रेगुलर देखेंगे तो। क्वेश्चन नंबर फोर है दोस्तों, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना निम्न में से किस बंगाल के गवर्नर जनरल के, आ, के समय काल में हुई थी? तो क्वेश्चन नंबर फोर का दोस्तों सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, वारेन हेस्टिंग दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा, यानी कि option A is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्न में से सिविल सेवा का जनक कहा जाता है। देखिए, सिविल सेवा का जनक दोस्तों किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है लॉर्ड कॉर्नवालिस को, यानी कि इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर आपका बी रहेगा। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, खारदा का युद्ध निम्न में से किसके समय काल में हुआ था? तो मेरे प्यारे दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सर जॉन सॉर, यानी कि दोस्तों डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, किस भारतीय राज्य पर कब्जा करने के लिए राज्य हड़प्पा नीति को नहीं अपनाया गया था, या हड़प नीति को, सॉरी यहाँ पे हड़प नीति होगा, राज्य हड़प नीति को नहीं अपनाया गया था। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर क्या रहेगा? ये दोस्तों आपका पंजाब हो जाएगा, यानी कि option C is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, ईस्ट इंडिया कंपनी का अंतिम गवर्नर जनरल और क्राउन के अधीन पहला वायसरॉय कौन था? ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। क्वेश्चन नंबर दोस्तों एट का सही आंसर क्या रहेगा? तो बिल्कुल सही है लॉर्ड कनिंग दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि C is the right answer, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, एक खुली प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से इंडियन सिविल सर्विसेज में भारतीयों के लिए प्रवेश को निम्नलिखित में से किसने संभव बनाया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये भी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ये बनाया दोस्तों डेलोजी ने, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर नाइन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, डॉक्ट्रिन ऑफ लिप्स निम्न में से किसने आरंभ किया था? दोस्तों ये भी किसने आरंभ किया था? इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर क्या रहेगा? लॉर्ड डेलोजी, यानी कि D is the right answer. तो ये आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर टेन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में रेलवे की नींव रखने वाला गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका भी दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये भी दोस्तों लॉर्ड डेलोजी था, यानी कि डी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, पिट्स इंडिया एक्ट के अंतर्गत निम्न में से किसे स्थापित किया गया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर क्या रहेगा? नियंत्रण बोर्ड को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, कोलकाता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर क्या रहेगा? यहां पर सही आंसर हो जाएगा 1773 रेगुलेटिंग एक्ट, यानी कि ऑप्शन दोस्तों बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्न में से कौन बंगाल का पहला गवर्नर था? तो देखिए बंगाल का पहला गवर्नर दोस्तों कौन था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल दोस्तों ये थे रॉबर्ट क्लाइव, यानी कि सी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये क्वेश्चन, ये बहुत बार एग्जाम में आ चुका है अलग अलग एग्जाम में। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, 1773 रेगुलेटिंग एक्ट के तहत भारत में पहले उच्चतम न्यायालय की स्थापना 1774 में कहाँ की गई थी? दोस्तों ये कहाँ पर की गई थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कोलकाता में, यानी कि बी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 15 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में राजस्व एकत्रित करने के लिए स्थायी प्रणाली की शुरुआत किसने की थी? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर क्या रहेगा? बिल्कुल ये शुरुआत की थी दोस्तों लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 16 का, ये आपको याद रखना है। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन आता है, ब्रिटिश शासन के दौरान मद्रास में रेतवाड़ी प्रणाली की शुरुआत करने वाला कौन था? दोस्तों ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए हर एक क्वेश्चन दोस्तों चुनिंदा क्वेश्चन है इस पूरी वीडियो के दौरान, तो एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देख लेना। तो सेवनटीन क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल थॉमस मुनरो, यानी कि दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो देखिए बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? वारेन हेस्टिंग दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि B is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, श्रीरंगपट्टनम की संधि टीपू सुल्तान और किसके बीच हुई थी? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ये हुई थी कॉर्नवालिस, टीपू सुल्तान और कॉर्नवालिस के बीच में, यानी कि बी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 19 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्न में से किसे आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में जाना जाता है? दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल right answer is Lord Dalhousie, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 20 का। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, हड़प नीति यानी कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत ब्रिटिश राज्य में विलय होने वाला पहला राज्य कौन सा था? देखिए अभी मैंने पूछा था कौन सा नहीं हुआ था, वो पंजाब था, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अब यहाँ पर दोस्तों पहला राज्य पूछा गया है जो कि बहुत बार एग्जाम में रिपीट होता है। दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? आ, बिल्कुल सही है, राइट आंसर is सतारा, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 21 का। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से किस भारत के गवर्नर जनरल के शासनकाल में रेलवे और संचार प्रणाली की शुरुआत हुई थी? अच्छा, मैंने अभी रेलवे का तो बता ही दिया था, संचार प्रणाली की शुरुआत भी दोस्तों किसके समय काल में हुई थी? आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। क्वेश्चन नंबर 22 का ये आपके लिए छोड़ देता हूँ, क्योंकि इनसे संबंधित तीन क्वेश्चन ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं, तो आपका आंसर आ जाना चाहिए क्वेश्चन नंबर 22 का। ये आपके लिए टेस्ट क्वेश्चन है, आप कमेंट बॉक्स में भी लिखिएगा टेस्ट का आंसर क्या है। अगला क्वेश्चन है, लॉर्ड वेलेजली के द्वारा शुरू सहायक संधि प्रणाली को निम्न में से किस स्थान के शासक ने सबसे पहले स्वीकार किया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, ये दोस्तों हैदराबाद रहने वाला है राइट आंसर, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, रेतवाड़ी व्यवस्था सबसे पहले कहाँ शुरू हुई? आई थिंक ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, नहीं सॉरी, ये किसने शुरू की थी अभी मैंने ये पूछा था। अब पूछ रहा हूँ दोस्तों रेतवाड़ी व्यवस्था जो है कहाँ पर शुरू हुई थी? तो सबसे पहले शुरू हुई थी दोस्तों ये मद्रास में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका डी रहेगा, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्न में से आ, किस भारत के गवर्नर जनरल ने राजा राम मोहन रॉय के साथ मिलकर सती प्रथा का अंत किया। और इस क्वेश्चन को दोस्तों आप most important, very very important जो भी आप बोलना चाहेंगे आप इसको नोट कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन हजारों बार रिपीट हुआ है एग्जाम में, अलग-अलग एग्जाम में। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? लॉर्ड विलियम बेंटिक दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अभी जो Railway Group D का एग्जाम चल रहा है उसमें भी ये क्वेश्चन आ चुका है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्न में से किसने अंग्रेजी को भारत में उच्च शिक्षा का माध्यम बनाया? तो ये इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ये भी लॉर्ड विलियम बेंटिक ने बनाया, यानी कि सी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 26 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय सिविल सेवा में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो देखिए पहले भारतीय कौन थे? ये थे दोस्तों सत्येंद्र नाथ टैगोर, यानी कि डी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 27 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स द्वारा भारत के किस गवर्नर जनरल पर महाअभियोग चलाया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना इस क्वेश्चन को भी, ये भी बहुत बार रिपीट होता है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर क्या रहेगा? आ, ये थे वान हेस्टिंग, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 28 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्न में से कौन भारत का पहला वायसरॉय था? तो देखिए भारत का पहला वायसरॉय दोस्तों कौन था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कनिंग, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 29 का। अगला क्वेश्चन आता है, ईस्ट इंडिया कंपनी का अंतिम गवर्नर जनरल और क्राउन के अधीन पहला वायसरॉय दोस्तों निम्न में से कौन था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? आ, इस क्वेश्चन का मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर रहेगा लॉर्ड कनिंग, यानी कि option D is the right answer. तो ये आपको याद रखना है भाई, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा क्या कहता है कि बंगाल का विभाजन सन 1905 में किसके अध्यक्षता में हुआ था? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ये हुआ था दोस्तों लॉर्ड कर्जन के समय में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 31 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल निम्न में से कौन थे? I think ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, तो इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ये दोस्तों जो क्वेश्चन रिपीट होते हैं ना, उनको आप टेस्ट नाम दे लिया करिए, टेस्ट, ठीक है। तो बीच में अगर एक दो क्वेश्चन रिपीट हो रहा है आप उसको एज अ टेस्ट लगाइए और कमेंट बॉक्स में बताइए कि आ-, आपने अगर वीडियो देखी है स्टार्टिंग से अभी तक तो आप सही कर पा रहे हैं या नहीं। क्वेश्चन नंबर 33 है, भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश, अ, गवर्नर जनरल निम्न में से कौन था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्न में से किसे आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में जाना जाता है? देखिए आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में दोस्तों जाना जाता है लॉर्ड डलहौजी को, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 34 का।
अगला क्वेश्चन आता है, भारत का अंतिम ब्रिटिश वायसरॉय निम्न में से कौन था? तो भारत का दोस्तों अंतिम ब्रिटिश वायसरॉय कौन था? तो लॉर्ड डेलोजी दोस्तों, sorry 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 Lord Mountbatten दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि पैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर सी रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान भारत के गवर्नर जनरल निम्न में से कौन थे? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड इरविन दोस्तों, ये राइट आंसर रहेगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? जो क्वेश्चंस रिपीट हुए थे उसके दोस्तों अलग मैं आपको पूरे पैंतीस कराऊंगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक। तो देखिए भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक लॉर्ड रिपन दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि B is the right answer, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, रॉबर्ट क्लाइव निम्न में से किस देश के गवर्नर जनरल थे? देखिए रॉबर्ट क्लाइव दोस्तों किस देश के गवर्नर जनरल थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल ब्रिटिश के, यानी कि सी राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। देखिए अब एक आपसे मैंने जो क्वेश्चंस पूछे थे ना बीच में, उनके आंसर बताएगा, यही आपका टेस्ट है। और एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ इस वीडियो के दौरान, उसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और टेस्ट क्वेश्चन रहेगा दोस्तों, नीचे पहले लिखिएगा कमेंट बॉक्स में टेस्ट, और उसका आंसर आपको बताना है, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था। ठीक है, ये आपका टेस्ट है और टेस्ट के क्वेश्चन का आंसर बताएगा। क्वेश्चन नंबर 18 मत डालना, बस टेस्ट लिखना है और आंसर बताना है। तो ये थी हमारी कंप्लीट वीडियो। सबसे पहले तो बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करके दोस्तों अपने दोस्तों के साथ में भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके खुद भी और अपने दोस्तों से भी बोलिएगा जो भी तैयारी करते हैं किसी भी एग्जाम की और फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों अच्छा कंटेंट लेना चाहते हैं तो Only Topstudy चैनल के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा बताइएगा। बेल आइकन को ऑन करना ताकि आप आगे आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। और ये दोस्तों दो PDF Download करके आप कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं। ये हमारी सभी क्लासेस का टाइम टेबल है, इनको नोट कर लीजिएगा। Thank you so much, bye bye everyone, take care, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।